Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss Space. Tingu गिलहरी की स्टोरी तो अब ख़त्म हो चुकी है क्योंकि अब वो नहीं आता है, शायद पता नहीं वो है भी या नहीं। और अब शुरू हुई है गिलहरी की न्यू जनरेशन की वीडियो। दीपावली के समय हमने एक वीडियो शेयर की थी जिसमें गिलहरियां आकर बाहर दाना खाकर चली जाती थीं, लेकिन अब टेरेस गार्डन में भी गिलहरियां आने लगी हैं और न्यू जनरेशन की ये थर्ड वीडियो है हमारे टेरेस गार्डन पर, जिस पर अब देखिए ये इनको पता चल गया है कि हम इनको दाना देते हैं तो ये सब पहचान गई हैं। और अब तो सात आठ गिलहरियां आती हैं, बल्कि इससे भी ज़्यादा आती होंगी, लेकिन सबको एक वीडियो में शूट नहीं कर पाते हैं क्योंकि जब ये इकट्ठी होती हैं तो ये फिर लड़ने लगती हैं, तो वीडियो में एक जगह से शूट कर पाना थोड़ा मुश्किल होता है। तो यहाँ पर पानी रखा रहता है और सुबह को हम यहाँ पर दाना डाल देते हैं और ये खाकर वापस से चली जाती हैं पेड़ पौधों में। लेकिन फिर ये हमें बुलाती भी हैं, जो हमारे घर पर एक शेड पड़ा हुआ है उस पर ये लड़ती हैं और हमें पता चल जाता है कि ये आ गई हैं और हमसे दाना मांग रही हैं। तो जैसे ही हम आते हैं मूंगफली छील कर देते हैं तो इनको पता चल गया है। आज पहली बार ऐसा हुआ कि ये हम बैठे हुए थे तो तभी ये अचानक से ऊपर आने लगी, क्योंकि मैंने मूंगफली तब डाली जो थी वो ख़त्म हो गई थी, इन्होंने खा ली थी। लेकिन फिर ये ढूंढने लगी इधर उधर, तो जहाँ मैं बैठी हुई थी वहीं पर ये आ गई। तो मैंने कुछ दाने ऊपर ही रख दिए, क्योंकि वैसे तो मैं इनको दूर दाना फेंक देती हूँ क्योंकि ये अभी नए नए हैं और डरते हैं, तो हम नहीं चाहते कि इन्हें डिस्टर्ब हो या ये बार बार भागें और बार बार आएँ। लेकिन अब इन्हें हमारी पहचान हो चुकी है और आज पहली बार ये जितनी भी गिलहरियाँ थीं एक एक करके ये ऊपर पलंग पर आ रही थी बार बार और दाना लेकर जा रही थी। और आज बहुत सारी गिलहरियाँ एक साथ आई थी, लेकिन कैमरा को हम इधर उधर नहीं कर सकते थे क्योंकि ये भाग जाती हैं, अभी नई नई है। तो हमें देखना था कि इनका विश्वास हमारे ऊपर बना है या नहीं। और आप देख सकते हैं कि एक नहीं दो तीन गिलहरियाँ एक साथ बार बार आएंगी। वीडियो काफ़ी बड़ी थी, थोड़ा ट्रिम किया है वीडियो को, तो आप नोटिस कर सकते हैं कि कितनी ज़्यादा ये गिलहरियाँ हैं, नीचे भी घूम रही हैं पलंग के। तो हर चीज़ के लिए टाइम निकालना ज़रूरी है, क्योंकि इनको दाना देने के लिए फिर इनके पास बैठना पड़ता है अगर वीडियो बहुत पास से शूट करनी हो या हाथ से दाना देना हो, और इतना टाइम आजकल नहीं होता है। लेकिन आज हम ऐसे ही बैठे हुए थे तो थोड़ा टाइम था, तो सोचा इनके साथ ही एक वीडियो शूट कर लेते हैं, क्योंकि हमारे काफ़ी व्यूअर्स को ये अच्छा लगता है। अब ये गिलहरियाँ नई नई हैं तो थोड़ा सा डर ये है कि कहीं ये हाथ में काट ना लें, क्योंकि कभी-कभी मूंगफली के दाने के चक्कर में ये हमारे हाथ में भी काट सकती हैं, क्योंकि जब एक बार मैं बहुत छोटी थी तब एक बार ऐसा हो चुका है। अब इतना एक्सपीरियंस नहीं था, लेकिन जैसे अभी नेल्स बड़े हैं तो ये नेल्स को कुछ खाने की चीज़ समझकर उसमें भी कट लगा सकती हैं। तो हाथ को थोड़ा सा प्लेन रखना होता है, जो इन्हें समझ में आ जाए कि ये एक बेस है, कोई खाने की चीज़ नहीं है। तो अभी तो आप आगे देखिएगा कैसे हम हाथ को सीधा रखते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में जो नई गिलहरियाँ होती हैं उन्हें पहचान नहीं होती है और धोखा कभी-कभी हो जाता है। तो आप ऐसा ट्राई ना करें, क्योंकि अगर आपको कट लग गया, गिलहरी ने कट मार दिया तो आपको परेशानी होगी।
हम इनको हाथ में दाना नहीं देते हैं क्योंकि एक तो टाइम भी नहीं होता है और फिर इनको अपना नेचुरल हैबिटेट में रहना ही ज़्यादा सही है, तो इसीलिए हम दाना रख देते हैं, ये खाती हैं, पानी पीती हैं, चली जाती हैं। लेकिन आज ट्राई किया कि ऐसा हो सकता है क्या, इतना विश्वास इन्हें हमारे ऊपर हो गया है, तो ऐसे ही ट्राई किया, कुछ दाने हाथ में रखे तो इनमें से कुछ गिलहरियाँ जो हैं वो तो डर कर भाग जाती हैं, लेकिन कुछ गिलहरियाँ थोड़ी सी समझदार हैं और वो हाथ से दाना उठाकर खा लेती हैं। तो हर चीज़ में सावधानी रखने की तो ज़रूरत है ही। और इन जैसी वीडियोस को शेयर करने का जो हमारा उद्देश्य है वो ये है कि आप जीवों के प्रति दयालु बने, उनके लिए केयर करें, उनको थोड़ा दाना पानी दीजिए जो कि आपकी इंसानियत को भी दर्शाए। हमारे पास बहुत से गलत कमेंट्स भी आते हैं इसके बारे में कि इनको आप पकड़ लीजिए या इनको कैसे पकड़ना चाहिए, तो बिल्कुल भी ऐसा ना सोचें। ये जो जीव हैं ये जब नेचुरल हैबिटेट में रहते हैं यानी कि प्राकृतिक वातावरण में, तो ये ज़्यादा खुश रहते हैं और फ्रीली जीवन जी सकते हैं, यानी स्वतंत्र जीवन किसको अच्छा नहीं लगता है, सबको अच्छा लगता है आज़ादी। तो देखिए ये मुझे देख रही है और दाना खा रही है और वापस से अपने काम में लग जा रही है। तो अभी इनको थोड़ा सा विश्वास बनाना अभी मुश्किल हो रहा है, लेकिन फिर भी काफ़ी अच्छा नज़ारा ये था। तीन तीन गिलहरियाँ एक साथ आ रही थी, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है कि हाथ के पास में तीन तीन गिलहरियाँ आ जाएं, क्योंकि टिंगू आता था उससे पहले टिंगू की मम्मी आती थी, और ऐसा पहले कई वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, ज़रूर चेक कीजिए। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइए। Thank you.